नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Jobs today में। तो फ्रेंड्स, आज जो बात करने वाले हैं अपन बिहार विधानसभा इंटरव्यू जो हो रही है फ्रेंड्स, उसमें 18 जुलाई को जो प्रश्न सारी पूछी गई है इंटरव्यू में, वो सारी प्रश्न मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट की जो यहाँ पे क्वेश्चन हमें यहाँ पे जो मिली है उसके द्वारा मैं आपको बताऊँगा। और जो भी सेकेंड शिफ्ट और फर्स्ट शिफ्ट में पूछी गई क्वेश्चन वो सारी आपके साथ डिस्कस करूँगा फ्रेंड्स। अगर आपका भी इंटरव्यू है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको भी कुछ नॉलेज हो जाए इससे, और कौन कौन से इसमें जो है वह क्वेश्चन आया है वो भी आपको पता चल जाएगा, ताकि आप जो इंटरव्यू देने जाओगे तो आपको वहाँ पे जो है कुछ इस तरह की कोई फीलिंग नहीं आएगी कि क्या पूछा जाएगा या क्या नहीं, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या वहाँ पे एग्जैक्टली पूछा जा रहा है। फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को जो है शेयर ज़रूर कर दीजिए, ताकि और भी जो स्टूडेंट इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं उनको ये पता चले कि कौन कौन सी वहाँ पे क्वेश्चन पूछी जा रही है, किस तरह की पूछी जा रही है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बिहार विधानसभा की हर एक अपडेट जो है इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाया जा रहा है। और फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की जो सबसे पहली क्वेश्चन जो थी फ्रेंड्स, तो वो थी वाहन पे, कि वाहन में जो है मिरर के रूप में कौन कौन से जो है दर्पण का प्रयोग होता है फ्रेंड्स। तो कौन से जो है दर्पण का प्रयोग वाहन में होता है साइड मिरर में जो है, तो वो इसमें उत्तल दर्पण का प्रयोग जो होता है फ्रेंड्स। और इसमें जो है बहुत सारे स्टूडेंटों ने बताया था कि उनसे ये भी पूछा गया था कि साइड मिरर का प्रयोग जो वाहन में क्यों किया जाता है फ्रेंड्स। तो अब बेसिक सी नॉलेज आप लोग लगाना चाहोगे यहाँ पे कि वाहन में जो है वह दर्पण का जो प्रयोग होता है साइड मिरर का, वो बाहर के एरिया में क्या हलचल हो रही है उसे देखने के लिए जो यहाँ पे इसका प्रयोग करा जाता है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, अगर इसकी ज़्यादा अगर आप लोग जानकारी चाहते हो तो आप गूगल पर सर्च करके वहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो थी फ्रेंड्स कि वाहन में स्पार्क प्लग क्या होता है, तो आप लोगों को पता होगा कि स्पार्क प्लग के बारे में, अगर नहीं पता है तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का जो स्पार्क प्लग यहाँ पे मैंने यहाँ पे अटैच करा है इसका फ़ोटो। इस तरह का जो स्पार्क प्लग होता है फ्रेंड्स वाहन में, और इसका जो मतलब क्या है, इसका कार्य क्या है, वो मैं आपको बता दूं कि स्पार्क प्लग जो है एक विद्युतीय उपकरण जो है और जिसकी आंतरिक दहन इंजन के सिलेंडर हेड पर लगाया जाता है, और जो संपीड़ित ईंधन जैसे कि एरोसोल जो होती है ईंधन, या पेट्रोल या ईथेन और तरलीकृत पेट्रोलियम को एक विद्युतीय चिंगारी के माध्यम से जो है सुलगाना होता है, और इसी के माध्यम से जो इंजन चलती है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, किसी भी गाड़ी में जो है ये जो है स्पार्क प्लग वह होती ही है। आप किसी भी गाड़ी की बात कर ले, वह चाहे टू व्हीलर बाइक हो या सिक्स व्हीलर, किसी भी को इसी तरह की जो गाड़ी होती है तो उसमें स्पार्क प्लग का होना आवश्यक है, ये होती ही है फ्रेंड्स। इसके बारे में भी जानकारी अगर चाहिए ज़्यादा तो फ्रेंड्स तो आप गूगल पे सर्च करके ट्राई कर लो। फिर नेक्स्ट जो पूछी गई थी फ्यूज बॉक्स के बारे में फ्रेंड्स, ऐसे जो है एक जीरोक्स कॉपी स्टूडेंट के सामने रखा गया था और पूछा गया था कि ये बॉक्स जो है इसका क्या नाम है। तो फ्रेंड्स इसका नाम जो है ये फ्यूज बॉक्स है। गाड़ी की जितनी भी वायर होती है इस फ्यूज बॉक्स से ही क्रॉस करके जो है अलग अलग सिस्टमों में जाती है फ्रेंड्स। चाहे वो इंजन की बात करें या इसकी लाइट की बात करें या इसकी स्टार्टिंग जो सेल्फ स्टार्ट होती है उसकी बात करें, कोई भी वायर जो है इससे होके, ऐसा नहीं है जो इससे ना होके गुजरे, सारे वायर को जो है इससे होके गुजारती है ताकि सारे सिस्टम जो है यहाँ पे फ्यूज़ के द्वारा कंट्रोल हो। अगर जैसे फ्यूज़ नहीं रहता, अगर शॉर्ट जैसे लगती है तो फ्यूज़ ही जलती है, ना कि पूरे वायर में लगती है या वायर ख़राब होती है, ऐसी नहीं होती है। मात्र उसकी जो है फ्यूज़ जो है ख़राब होती है उसे नॉर्मली चेंज भी कर सकते हैं तुरंत, लेकिन वायर जो है उसे नहीं कर पा रहे हैं तुरंत, जो है उसे चेंज नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थी फ्रेंड्स कि जेबरा क्रॉसिंग क्या है। जेबरा क्रॉसिंग जो सड़क पर दिखती है उसका कार्य क्या है फ्रेंड्स? तो इसका कार्य है पैदल पारपथ, यानी इसका हिंदी मतलब आ जाता है कि पैदल पारपथ जेबरा क्रॉसिंग का। और इस पे जो है जेबरा क्रॉसिंग सड़क का वह भाग होता है जो सड़क पार करने की सुविधा प्रदान करती है। जेबरा क्रॉसिंग से सिर्फ और सिर्फ जो है पैदल हम जो है पार कर सकते हैं। आप किसी भी जो है ट्रैफिक जहाँ पे ज़्यादा होती है ट्रैफिक सिग्नल, वहाँ पे देखिएगा कि वहाँ पे चौराहा जहाँ पे होता है वहाँ पे आपको जो है जेबरा क्रॉसिंग देखने को अधिकतर ही मिलती है। और जेबरा क्रॉसिंग दिखता कैसे है फ्रेंड्स, वो देख लीजिए। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का जो है जेबरा क्रॉसिंग दिखेगा, ये जो है इसे ही जेबरा क्रॉसिंग कहते हैं। आपको ये इस तरह का ये जेबरा क्रॉसिंग मिलेगा। और जब भी सिग्नल होती है तो इससे होके ही जो है व्यक्ति पैदल चलते हैं और जेबरा क्रॉसिंग पार करते हैं फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स इस तरह का अगर आपको कहीं पे जो है चिन्ह मिले या इस तरह का कुछ जो है वहाँ पे आपको क्लू दिया जाए तो इसका मतलब समझिए कि यहाँ पे जो है वो स्पीड लिमिट की ऑप्शन दी गई है। जैसे यहाँ पे अगर 60 किलोमीटर जो लिखा हुआ है तो आपको जो यहाँ पे 60 किलोमीटर से ज़्यादा स्पीड में नहीं चलनी है फ्रेंड्स। चाहे यहाँ पे आपको 40 किलोमीटर भी लिखा जा सकता है या 30 किलोमीटर भी लिखा जा सकता है। तो इसका मतलब सिंपली समझना है कि स्पीड लिमिट है, इससे ज़्यादा हमें नहीं चलना है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यातायात यह बताता है कि वाहन को गति पर चलना है और सभी लोगों को हाई लिमिट चिन्ह पर पालन करना चाहिए। उसमें बताई गई गति के अनुसार ही वाहन चलाना पड़ता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो हमारा है पशु चिन्ह। आपको बहुत सारे जंगली इलाकों में जैसे हाईवे होती है तो वहाँ पे इस तरह का सिंबल देखने को मिलती है फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो है एक बॉक्स में हर पशु की तरह जो है यहाँ पे फोटो लगी हुई है, इस तरह का जो है वहाँ पे संकेत दिया जाता है। इसका मतलब हो जाता है फ्रेंड्स, यह चिन्ह दर्शाता है कि इस मार्ग पर कुछ पशु मिल सकते हैं, इसलिए वाहन को धीमा कर ले और सावधानी से चलाएं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह का सिंबल जहाँ भी देखें वहाँ पे समझिए कि यहाँ पे जो पशु का आना जाना लगा रहता है, इसलिए यहाँ पे जो है धीमी गति से गाड़ी चलाना है। नेक्स्ट जो है साइकिलिंग क्रॉसिंग जो है, इस तरह का जहाँ भी आपको सिंबल नज़र आए तो क्लू जहाँ पे आपको मिले, इस तरह का फ़ोटो हो तो वहाँ पे समझिए कि यहाँ पे जो है साइकिल क्रॉस जो है रेड रोड ट्रैफिक सिग्नल है, जो कि यह चिन्ह दर्शाता है कि आगे साइकिल क्रॉसिंग है जिस पर साइकिल चलाने वाले निकलते हैं, इसलिए वाहन को धीमी गति से चलाना है। अगर इसी पर अगर इस तरह का अगर क्रॉस रहता ब्लैक पट्टी से तो इसका मतलब हो जाता कि इस एरिया में जो साइकिल चलाना मना है फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स आपको इस तरह का अगर जो है फ़ोटो अगर नज़र आता है कहीं पे पोल पे, खंबे पे, अगर सड़क पे, तो इसका मतलब समझिए कि चट्टान का गिरना। ये अधिकतर जो है पहाड़ी इलाकों में ये जो है इस तरह का सिंबल आपको मिलेगा, जहाँ पे अधिकतर जो है वह भूस्खलन होती है तो वहाँ से जो पत्थरें गिरती है। तो इसका मतलब हो जाता है कि यह चिन्ह दर्शाता है कि क्षेत्र में चट्टानें गिरती रहती है, इसलिए सावधानी पूर्वक जो है वाहन चलाना चाहिए। तो आपको इस तरह का अगर कहीं भी संकेत अगर नज़र आए तो फ्रेंड्स इसका मतलब डायरेक्टली समझिए कि पहाड़ी इलाका है और उस पर जो है इस क्षेत्र में जो है अधिकतर चट्टान जो है गिरती रहती है। फ्रेंड्स अगर इस तरह का आपको कुछ जो है सांकेतिक नज़र आता है सिंबल, तो इसका मतलब समझिए कि नौका चिन्ह है ये, और ये जो है यह चिन्ह वह वाहन चलाने वालों को आने वाली नदी के बारे में बताता है। नदी में नौका हो सकती है, इसलिए वाहन को सावधानी पूर्वक चलाना है, गति जो है वह धीमी रखनी है। नेक्स्ट हमारा फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है वह है हेयर फीट टर्न।
अगर इस तरह का आपको कहीं पे अगर संकेत मिले, क्लू मिले या फोटो इस तरह का किसी पोल खंभे पर अगर मिले तो आप डायरेक्ट समझिए कि यह चिन्ह जो है दिखाता है कि आगे से मोड़ जो है वह हेयर पिन के आकार का है। जैसे देख सकते हैं हेयर पिन होती है उस आकार के जो है यहाँ पे वह रोड है, इसलिए यह दाएं तरफ भी हो सकती है और बाएं तरफ भी हो सकती है। तो हेयर पिन जो है वह टर्न दो तरफ का जो है होता है, एक लेफ्ट हेयर पिन और टर्न होता है और एक जो है राइट हेयर पिन टर्न होता है फ्रेंड्स। तो इसलिए इस को जो है ज़्यादा ही ध्यान में रखिएगा। अगर फ्रेंड्स आपको इस तरह का अगर सिंबल कहीं पे नज़र आता है तो इसका मतलब होता है काम प्रगति पर है, और इसका मतलब जो है, इसका अर्थ होता है कि आगे सड़क की मरम्मत जो है वह हो रही है, मजदूर या कामगार सड़क बना रहे हैं और इसलिए आपकी गति जो है गाड़ी की वह धीरे रखें और सावधानीपूर्वक वाहन चलाएं। तेज़ी या रफ्तार में वाहन चलाना मना है। और फ्रेंड्स मैंने जो है ये कल भी क्वेश्चन बताई हुई थी कि कल भी जो है ये स्टूडेंटों से इस तरह का जो है वो क्वेश्चन पूछा गया था। और ये जो है पुल सरकरा है, इसका मतलब हो जाता है इस तरह का जो है चिन्ह जो है का अर्थ होता है जिस पुल पर आप वाहन चला रहे हैं वह आगे सरकरा है, यानी कि पतला होने वाला है। जैसे बहुत सारे ब्रिज पे देखते हैं कि थोड़ी सी जो जब ब्रिज पे इंटर करते हैं तो वो थोड़ा चौड़ा होता है और फिर आगे जाते हुए आपको जो है पतली सी एक जो है ब्रिज दिखने लगती है, फिर आप जैसे उतरते रहते हैं तो वहाँ पे जो है आगे वह बड़ा हो जाता है। तो ये जो ब्रिज जो है वह सरकरा है, इसका ये जो है वह सिंबल है, चिन्ह है फ्रेंड्स। ये आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि मैंने इस क्वेश्चन को कल भी बताया था और कल भी जो ये क्वेश्चन पूछी गई थी फ्रेंड्स। फिर से फ्रेंड्स ये जो है रिपीटेड क्वेश्चन है, मैंने इसके बारे में भी कल बताया था कि सड़क सकड़ी है, जो कि ये स्टूडेंट से कल भी क्वेश्चन पूछी गई थी और फिर आज जो है वह पूछी गई है। तो फ्रेंड्स ये जो है क्वेश्चन, इसका मतलब होता है कि इस चिन्ह का अर्थ होता है कि जिस सड़क पर आप वाहन चला रहे हैं वह आगे सड़क जो है वह आगे सकड़ी पतली होने वाली है। इसका मतलब होता है कि सकड़ी जो है आगे, यानी कि रास्ता जो है वह आगे पतली होने वाली है। ये रास्ते के बारे में है फ्रेंड्स, और मैंने ऊपर जो दिखाया था वो पुल के बारे में था। तो आप लोग को पता होगा कि अगर कहीं पे इन करते हैं तो बहुत सारे जगह पे चौले जो है वह सड़क दिखता होगा, फिर आगे से जो है इस तरह से वह पतली हो जाती है सड़क। तो इसका मतलब सकड़ी सड़क होती है इस सिंबल का मतलब। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स, पैदल यात्री क्रॉसिंग, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में यानी कि 15 तारीख के वीडियो वाले में मैंने बताया था कि इस तरह की क्वेश्चन जो है वहाँ पे पूछी गई थी। इसका मतलब होता है फ्रेंड्स कि यह चिन्ह जेबरा क्रॉसिंग से पहले लगाया जाता है। इसका अर्थ है कि गति विरोध कर ले, आगे पैदल यात्री जो है वह क्रॉसिंग यानी कि पैदल यात्री जो जेबरा क्रॉसिंग है और पैदल चलने वाले यात्री सुरक्षित सड़क पार कर सके, इसके लिए यह चिन्ह लगाया जाता है। मैंने जेबरा क्रॉसिंग की जो बात की, जो सड़क पे जो है वहाँ पे काले पट्टी से इस तरह से जो यहाँ पे रहता है और इसी से जो है पैदल व्यक्ति पार करते हैं। तो इस तरह का आपको सिंबल जहाँ पे नज़र आए तो समझिए आगे जेबरा क्रॉसिंग है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका मतलब हो जाता है स्कूल चिन्ह। ऐसी अगर कहीं पे आप सिंबल देखें, प्रतीक देखें तो इसका मतलब समझिए ये जो है स्कूल की चिन्ह है कि आगे स्कूल है। इसका मतलब हो जाता है यह चिन्ह जो है स्कूल आने से पहले जो है ये लगाया जाता है और सड़क के किनारे लगाया जाता है फ्रेंड्स, और जिससे वाहन चलाने वाले को यह पता चले कि आगे स्कूल है, इसीलिए उसकी गति जो है धीमी कर ले ताकि सुरक्षित जो है बच्चे स्कूल जा आ सके फ्रेंड्स। इसलिए इस तरह का जो है वह स्कूल से पहले सिंबल प्रतीक लगाया जाता है। और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि वहाँ पे स्टूडेंटों से जो है वह हिंदी न्यूज़पेपर जो है पढ़वाई जाती है और इससे जो है उनका ये चेक किया जाता है कि उन्हें हिंदी पढ़नी आती है अच्छे से या नहीं। साथ ही उनसे जो है इंग्लिश जो है वह न्यूज़पेपर भी पढ़वाई जाती है और उनसे ये चेक किया जाता है कि उन्हें इंग्लिश भी पढ़ने आती है या नहीं। उसके बाद फ्रेंड्स बता दूं कि बहुत सारे फ्रेंड्स ने पूछा था कि जीके से कौन सी क्वेश्चन वहाँ पे पूछी गई थी फ्रेंड्स, तो मैं बता दूं एक दो स्टूडेंट ने ये कमेंट किया था कि उनसे जो है जैसे बिहार के जो है वह मुख्यमंत्री कौन है उनके बारे में पूछा गया था, शिक्षा मंत्री के बारे में किसी स्टूडेंट से पूछा गया था। तो इस तरह से जो है विविध टाइप की क्वेश्चन जो है यहाँ पे क्वेश्चन दो चार देखने को मिली है फ्रेंड्स। और साथ ही आपको बता दूं कि करंट ब्लाइंडनेस से भी क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछी जाती है। तो ये सब सारी तैयारी आप कर सकते हैं और दूसरे से भी ही पूछ सकते हैं। अगर फ्रेंड्स कलर ब्लाइंडनेस के बारे में आपको नहीं पता है प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं आपको फिर से एक बार अच्छे से जो है इसमें समझाऊंगा फ्रेंड्स। तो I hope friends कि ये वीडियो आप लोग को पसंद आई है, पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।